पूजा जी
Yes मैम, हो गया।
कितना मार्क्स कितना आया?
चार गलत है मैम।
4 गलत है, यानी कि 30 out of 26।
Yes ma'am.
Very good, 30 out of 26। चलिए अब क्वेश्चन शेयर करते हैं, वो 4 कौन सा आपका गलत है? क्वेश्चन कहाँ गया? चलिए आपका इसमें पैसेज में कोई गलत है पूजा जी, एक भी?
Ma'am 99।
99
9 पोएम वाला।
पोयम वाला कौन सा शब्द समूह, यही वाला ना, कौन सा शब्द समूह से भिन्न है? ठीक है, कौन सा एक ऐसा शब्द है जो बाकी शब्द समूहों से किन, क्या है, भिन्न है? संग, संगीन, भयभीत, प्रयत्न और मृत। ठीक है, इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो आपको अलग लग रहा है, भिन्न लग रहा है? संगीन का मतलब होता है, संगीन का मतलब होता है क्या, इसको संगीन मतलब क्या कहेंगे कि हम लोग बोलते हैं ना बहुत संगीन अपराध किया है, बहुत बड़ा अपराध किया है, जिसको हम लोग ऐसे भी इस सेंस में बोल सकते हैं। भयभीत का मतलब होता है डरना, ठीक है, या फिर प्र-, प्रयत्न का मतलब कोशिश, और मृत का मतलब मरा हुआ। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो हम लोग का यहाँ पे बाकी सबों से क्या है वो अलग है और भिन्न है? ठीक है, तो हम लोग इस पै-, पैसेज में आप जो पढ़ी थी वो पैसेज के अनुसार ही इसका आंसर दिया गया है। एक तो ऐसे आंसर हो सकता है कि बाकी सबसे वो ऑड है, भिन्न है, उससे हम लोग छांट सकते हैं। और एक पता है कैसे आंसर ढूंढ सकते हैं, इस पैसेज में उस शब्द का जिक्र ही नहीं हुआ है, बाकी तीन का जिक्र हुआ होगा और किसी एक का जिक्र नहीं हुआ होगा। तो बताइए इसमें चारों में से किसी एक का कौन से का जिक्र नहीं किया गया है यहाँ पे? देखिए जो गद्यांश दिया हुआ है हम एक बार फिर से पढ़ते हैं कि जीवन का अर्थ है वृद्धि अर्थात विस्तार, और विस्तार ही प्रेम है, इसीलिए प्रेम ही जीवन है। ठीक है, वही जीवन एक मात्र गति नियामक है और स्वार्थपरक ही मृत्यु है। मृत्यु या मृत यहाँ पे इन दोनों का प्रयोग हो गया, ठीक है। यह लोक और परलोक में यही बात सत्य है। यदि कोई कहे कि देह के विनाश के बाद और कुछ नहीं रहता तो, तो भी उसे यह मानना पड़ेगा कि स्वार्थपरक की यथार्थ ही यथार्थ मृत्यु है। परोपकार ही जीवन है, परोपकार न करना ही मृत्यु है। जितने नर पशु तुमने दे, तुम देखते हो उसमें 90% मृत है, ठीक है, प्रेत है, क्योंकि ये बच्चे जिसमें प्रेम नहीं है, ठीक है, वह मृत नहीं है, मृत नहीं तो और क्या है। ये युवकों सबके, ये युवकों सबके लिए तुम्हारे हृदय में दर्द हो, गरीब मूर्ख और पद दलितों के दुखों को हृदय से अनुभव करो। संवेदना से तुम्हारे हृदय की क्रिया रुक जाए, मस्तिष्क चकराने लगे, तुम्हें ऐसा प्रतीत हो कि हम पागल तो नहीं हो गए हैं। तब जाकर ईश्वर के चरणों में अपने हृदय की व्यथा प्रकट करो, तभी उसके पास से शक्ति, सहायता और सदम्य उत्साह आएगा। ठीक है, गत 10 वर्षों से मैं और मेरी मूल मंत्र घोषित करते आया हूँ कि प्रयत्न करते रहो। ठीक है, देखिए मृत शब्द का प्रयोग मिल गया, प्रयत्न शब्द का प्रयोग मिल गया। ठीक है, प्रयत्न करते रहो। और अब भी मैं कहता हूँ कि अविराम प्रयत्न करते चलो। जब चारों ओर अंधकार ही अंधकार दिखता है तब मैं, तब भी मैं कहता हूँ कि प्रयत्न करते रहो। और आज जब थोड़ा थोड़ा उजाला दिखता है तब भी मैं कहता हूँ कि प्रयत्न करते जाओ। तो दो शब्द तो हम लोग को मृत और प्रयत्न यहाँ पे मिल गया। एक और शब्द क्या था हम लोगों का, देखिए 99, प्रयत्न मिल गया, मृत मिल गया। ठीक है, यहाँ पे हम लोग जो ने, हम लोगों ने जो पैराग्राफ पढ़ा वो पैराग्राफ ऑलरेडी भयभीत यहाँ पे शब्द का जिक्र हुआ है, संगीन शब्द का अर्थ यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं हुआ है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर 1 जो संगीन जो है वो हम लोग का क्या होगा, बाकी सबसे क्या होगा, अभिन्न होगा। ठीक है, सेंटेंस पढ़ते समय, पैरा पैसेज पढ़ते समय हम लोग जो है एकदम भयभीत शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है, लेकिन इसमें इसका भाव प्रकट हुआ है, इसीलिए यह भी क्या है इसमें शामिल है, लेकिन संगीन शब्द का प्रयोग इसमें बिल्कुल भी नहीं हुआ है, ना ही भाव प्रकट हुआ है, इसीलिए यह बिल्कुल भी क्या है उससे अभिन्न है, इसीलिए ये हम लोग का क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। अच्छा, इसमें डबल डबल दे दिया गया है क्या, इसमें डबल दिया है क्या?
एक ही पैसेज को दो बार दे दिया गया, नहीं?
Yes ma'am.
चलिए कविता वाला में कहाँ है? हाँ ये है कविता ना। देखिए कविता बोल रहा है कि निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों में के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनने हैं। यहाँ पे कोई भी विकल्प आपको गलत नहीं मिलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। सबसे उत्तम, सबसे परफेक्ट हम लोग को ऑप्शंस ढूंढना है, ठीक है। जीवन पथ पर चलते रहो, चलते हुए जब मैं किसी चौराहे पर पहुंच जाऊं और अंतर्मन में चल रहा हो द्वंद, तब हे सर्वशक्तिमान ईश मुझे तुम अपना अनुग्रह पात्र समझकर, ठीक है, सही राह चुन सकने में मनीष देना, यानी कि मेरी सहायता करना। कविता का अर्थ भी थोड़ा बहुत समझ में आना चाहिए, ऐसा नहीं कि एकदम पढ़े जा रहे हैं धड़ल्ले से। बोल रहा है निराशा का कुहासा जब मन मस्तिष्क की शक्ति को रोकने लगे, यानी कि हमारे मन में इतनी ज्यादा निराशा भर जाए कि हमारे मन मस्तिष्क को, हमारे अंतरात्मा को वो क्या करे, हमारी शक्तियों को वो रोकने लगे। जब मानवता पर आस्था मेरी डगमगाने लगे, तब हे कृपालु प्रभु मुझे थोड़ी दूर ही सही देख सकने योग्य दृष्टि देना, यानी कि मैं बहुत दूर तक ना देख, देख सकूं, दूरदर्शी ना बन सकूं, पर थोड़े दूर तक ही मुझे राह पकड़ने की, राह समझने की शक्ति देना। इसमें आपका कोई गलत है? कविता में चौराहा की ओर संकेत किया गया, सड़क का चौराहा, हाँ
नहीं, इसमें कोई भी गलत नहीं है।
इसमें एक भी गलत नहीं है। वेरी गुड।
नहीं।
चलिए, जब इसमें एक भी गलत नहीं है तो किसमें गलत है? सीडीपी में।
Yes ma'am.
CDP में गलत है। सीडीपी हम लोग का यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, क्वेश्चन नंबर 106 से, ठीक है। बोल रहा है भाषा शिक्षण के रूप में आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानती है? पाठ्य पुस्तक को, भाषा आकलन को, भाषा शिक्षण को या संसाधन सामग्री को? किसे मा, मानेगी सबसे उपयुक्त, बताइए। और कौन कौन जुड़ा है हमको ये बताइए तो पहले।
प्रिया मैम।
और ज्योति?
नहीं है।
ज्योति नहीं है। चलिए बताइए, बताइए प्रियदर्शनी जी, इनका इसका क्या आंसर होगा? भाषा शिक्षण के रूप में आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानती है? पाठ्य पुस्तक को किताबों के माध्यम से पढ़ना और भाषा का नॉलेज लेना, भाषा के आकलन को मानेंगी, भाषा शिक्षण को मानेंगी या संसाधन सामग्री को मानेंगी? किसको मानेंगी सबसे उपयुक्त?
भाषा शिक्षण मैम।
भाषा
भाषा आकलन।
आप बोल रही है भाषा आकलन, आप बोल रही है भाषा
शिक्षण।
शिक्षण। सही आंसर क्या होगा इसका?
सही आंसर क्या होगा? भाषा शिक्षण। भाषा शिक्षण, आप केवल पाठ्य पुस्तक पढ़ के भाषा का ज्ञान नहीं ले सकती हैं, आप केवल आकलन करके भी भाषा का ज्ञान नहीं ले सकती हैं, ठीक है। संसाधन सामग्री से भी हमें भाषा का ज्ञान नहीं हो सकता है, हमें भाषा का शिक्षण यहाँ पे सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है। आप हमको भाषा सीखने के लिए पर्याप्त सामग्रियां इकट्ठी करके दे दे, लेकिन जब तक हमको उसका कोई शिक्षण नहीं देगा तब तक हम उस सामग्रियों का कोई उपयोग नहीं कर सकते हैं। हम मात्र अपने घर में आकलन ही कर रहे हैं, ठीक है। बच्चे जो है अपने घर में, परिवार में एक दूसरे का आकलन करके भाषा को सीख लेते हैं, लेकिन क्या वह सही भाषा सीखते हैं? उनमें कुछ ना कुछ त्रुटियां होती है। स्कूल जाने के बाद ही वह एक परफेक्ट लैंग्वेज को सीखते हैं। तो भाषा शिक्षण यहाँ पे सबसे उत्तम हम लोग का ऑप्शन होगा। अगला बोल रहा है भाषा शिक्षण के रूप में आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण, एक ही क्वेश्चन को बार बार रिपीट करके दे दिया है क्या? दो दो बार दे दिया है। 107 107 देखिए, पहली कक्षा की पाठ्य हम्म पहली कक्षा की पाठ्य पुस्तक में ऐसी भाषा का प्रयोग किया जाना चाहिए जो सरल हो, जटिल हो, सहज हो या साहित्यिक हो।
Yes ma'am.
बताइए। पहली कक्षा सहज होनी चाहिए।
सहज होना चाहिए।
पहली कक्षा है, प्राइमरी लेवल है, बच्चों को हम लोग ऐसी भाषा में शिक्षा देने की कोशिश करेंगे जो उनके लिए बहुत ही सहज हो, जो उनका जो मातृभाषा हो, जिनका वो घर में प्रयोग करते हैं। तो सहज भाषा का प्रयोग करके बच्चों को हम क्या करेंगे, प्राथमिक कक्षा में शिक्षा देनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 108 देखिए, बोल रहा है किसी भी पाठ के अंत में दिए गए अभ्यास और गतिविधियां बच्चों के डैश में मदद करती है। हम लोग पढ़े थे ईवीएस, अंत में कुछ ना कुछ एक्टिविटीज दे दी दे दिया गया था, गतिविधियां दे दी गई थी, कुछ अभ्यास दे दिया गया था। यह बच्चों का किसमें मदद करता है? श्रवण कौशल में मदद करता है, भाषा विस्तार में मदद करता है, पठन कौशल में मदद करता है या लेखन कौशल में मदद करता है? किसमें मदद करेगा बताइए तो?
भाषा विस्तार में मैम।
भाषा विस्तार में। प्रियदर्शनी जी आप जुड़ी है ना?
Yes ma'am.
हाँ, समझ में आ रहा है ना?
हम्म।
किसी भी पाठ के अंत में जो भी अभ्यास या गतिविधियां दी जाती है उससे केवल श्रवण कौशल में मदद नहीं होती है, सुनने में मदद नहीं होगी, केवल पठन बोलने में मदद नहीं होगी या फिर लेखन कौशल में मदद नहीं होगी। उससे हमारा सर्वा सर्व ये सर्वांगीण विकास होगा, उससे हमारा श्रवण, पठन, लेखन हर चीज का विकास होगा। इसीलिए यहाँ पे भाषा विस्तार, भाषा विस्तार में हम लोग का वो पल्ली आ जाएगा ना, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना सब आ जाएंगे। तो उसमें सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना भाषा विस्तार के अंतर्गत आ जाएंगे, इसीलिए इसमें हम लोगों का भाषा विस्तार में मदद होगा। 108 के बाद आ गया 109। देखिए बोल रहा है प्राथमिक स्तर के बच्चों के लिए कहानियों का चयन करते समय सबसे कम महत्वपूर्ण बिंदु क्या है? ठीक है, हम बच्चों के लिए कहानियों का चयन कर रहे हैं, चुनाव कर रहे हैं, तो सबसे कम इंपॉर्टेंट इसमें हम लोग को चूज करना है। बोल रहा है कहानी का कलेवर, कहानी की लंबाई व विस्तार, बच्चों का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य और बच्चों का अनुभव संसार। बताइए, हम आप लोग को क्या बताए थे कि बच्चों का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य तो सबसे बेस्ट है, कहानियां उन्हीं के माध्यम से बच्चों को देनी चाहिए। बच्चों का अपना अनुभव संसार, बच्चे अपने अनुभव को शेयर करें, ये भी बेस्ट है। हमको इसमें देख बताना क्या है, सबसे कम महत्वपूर्ण बिंदु को बताना है। कहानी की लंबाई और विस्तार, कहानी जितना लंबा होगा, जितना विस्तार पूर्वक होगा, वो इंपॉर्टेंट है या कहानी का कलेवर?
नहीं।
नहीं, ठीक है। कहानी का कलेवर का मतलब क्या हो जाएगा? यानी कि कहानी का जो एक नाम दिया जाता है ना, एक उसको टॉपिक दिया जाता है ना, वो हम लोग चैप्टर्स कोई भी पढ़ते हैं, उसके खाली चैप्टर्स के नाम से हम लोग उसके विषय में कुछ बहुत कुछ जान जाते हैं कि हम लोग जो ये चैप्टर का नाम है इसके विषय में हम लोग ये ये अब पढ़ने वाले हैं, एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या है, इसका क्या आंसर दिए हैं पूजा जी?
सेकंड नंबर में।
कहानी की लंबाई और विस्तार सबसे कम महत्वपूर्ण है। नाम से भी हम लोगों को उस टॉपिक के विषय में बहुत कुछ जानकारी मिल जाती है। तो कहानी की लंबाई और विस्तार को हम लोग कभी नहीं देखेंगे, वो कोई मायने नहीं रखता है। छोटी सी छोटी कहानी भी हमें बहुत ज्यादा अ, क्या करती है, अ, ये हमारे लिए बहुत इफेक्टिव होती है, हमें बहुत ज्यादा ज्यादा मैसेज देती है वो। ओके, एक सौ नौ, एक सौ दस देखिए, पढ़ने की कुशलता में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? हम लोग पढ़ रहे हैं किसी चीज को तो हम लोग का पठन कौशल जो है कुशल है, इसमें सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्या है? लिपि ज्ञान, यानी कि अ क प च जो भी लिखा हुआ है हमको उन सारी लिपियों का ज्ञान है। तेज गति, एकदम धड़ाधड़ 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 पढ़े जा रहे हैं हिंदी, ठीक है, ये बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। अर्थ या फिर शब्द ज्ञान, बताइए क्या होगा सर्वाधिक महत्वपूर्ण? आप लोग को ये चीज हम बोले हैं, अर्थ, चाहे वो हम लोग का पठन कौशल हो, चाहे वो हम लोग का लेखन कौशल हो, चाहे वो हम लोग का श्रवण कौशल हो, अर्थ का स्पष्ट होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
और।
ठीक है, हमको लिपि का ज्ञान है वो उससे ज्यादा महत्वपूर्ण हमें उसके अर्थों का, जो कुछ हम पढ़ रहे हैं हमें उसके अर्थ का पूर्ण रूप से ज्ञान होना चाहिए। समझ में आया? तो पढ़ने की कुशलता में सर्वाधिक महत्वपूर्ण सबसे क्या है, चाहे वो पठन हो, चाहे लेखन हो, चाहे श्रवण हो, कुछ भी हो, सभी में अर्थ ज्यादा महत्वपूर्ण है। हम कुछ सुन भी रहे हैं ना तो हमें उसका अर्थ स्पष्ट होना चाहिए। हम कुछ लिख भी रहे हैं तो हमको उसका अर्थ स्पष्ट होना चाहिए। हमको लिपि का ज्ञान, हम तेज गति से पढ़ रहे हैं या तेज गति से लिख रहे हैं या फिर शब्द का ज्ञान, ये सब ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है, उसका अर्थ समझना।
111 बोल रहा है विद्यालय अपने अपने सॉरी विद्यालय आने से पूर्व बच्चे के पास अपनी भाषा संपदा तो होती है, लेकिन डैश की सचेत जानकारी नहीं होती है। बताइए तो, हम आप लोगों को बताए थे कि जब भी बच्चे स्कूल आते हैं तो बच्चे ब्लैंक पेपर नहीं होते हैं, कोरे कागज नहीं होते हैं। बच्चों के पास अपनी मातृभाषा के अलावा एक और भाषा, ठीक है, मोस्टली आप देखिएगा कि जो भी बच्चे स्कूल आ रहे हैं उनको एक से ज्यादा भाषा का नॉलेज होता है, उस भाषा पर उनका पूर्ण कमांड होता है, होता है ना। तो बच्चों को भाषा बोलना जानना एकदम ब्लैंक पेपर में नहीं आते, उनको बहुत कुछ नॉलेज होता है। तो इसके अलावा क्या बोल रहा है, लेकिन डैश की सचेत जानकारी नहीं होती है। किसकी? हम बच्चों को, बच्चे भाषा तो अपने परिवारजनों के माध्यम से अनुकरण करके सीख जाए, लेकिन उसकी संपूर्ण जानकारी, एक चीज होती है जिसकी संपूर्ण जानकारी बच्चों को नहीं होती है, वो क्या होती है? वर्णमाला, व्याकरण, सुनना बोलना या पढ़ना लिखना। किसकी जानकारी बच्चों को नहीं होती है?
पढ़ने लिखने।
नहीं, व्याकरण। छोटे बच्चे अपने घर के माहौल में रहकर सबका अनुकरण कर कर भाषा का ज्ञान तो हासिल कर लेते हैं, भाषा तो सीख जाते हैं, लेकिन ठीक है, मम्मी को आ मम्मी मम्मी के लिए कौन से लिंग का प्रयोग करना है, पापा के लिए कौन से पुल्लिंग का प्रयोग करना है, ठीक है, बड़ों के लिए आप बोलना है, लड़का है तो तुम, लड़की है तो इधर, मतलब अलग अलग चीजों का वो लोग अनुकरण करके तो सीख जाते हैं, लेकिन फिर भी उन बच्चों को व्याकरण का न, जो है संपूर्ण ज्ञान नहीं होता है।
अच्छा।
व्याकरण का प्रयोग कैसे किया जाना चाहिए, कहाँ किया जाना चाहिए, इसका उनको पूर्ण ज्ञान नहीं होता है। यह वह विद्यालय आते हैं तो ही वह इसकी जानकारी हासिल करते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा हम लोग का? व्याकरण। क्या होगा? जुड़ी हैं आप लोग?
Yes ma'am.
हम्म, थोड़ा साउंड तेज।
Yes ma'am.
हाँ, यहाँ पे क्या होगा? व्याकरण। भाषा बहुत ही सहजता से बच्चे अपनी मातृभाषा को सीख जाते हैं, लेकिन उनमें पूरी तरह से व्याकरण का ज्ञान नहीं होता। जैसे कि आप लोग को एक एग्जाम्पल दिए थे, याद है कि एक बच्चा विद्यालय में पढ़ रहा है, उसके दादाजी उसको लेने आए, तो एक बच्चा क्या बोल रहा है कि तुम्हारा दादा तुमको लेने आया है, ठीक है, बच्चा इस तरीके से इस लैंग्वेज में बात किया, तो इसमें व्याकरणिक दोष है। टीचर उसके बातों को नकारते हुए बिना काटे उसको किस प्रकार समझाती है वहां पे कि ओ तुम्हारे दादाजी तुमको लेने आए हैं, समझ में आया? तो वो उसका व्याकरण व्याकरण मिस्टेक को सुधारने की कोशिश कर रही है टीचर। तो यहाँ पे हम लोग को बच्चों को व्याकरण में कमियां नजर आती है। ग्यारह बारह बोल रहा है कि जिन बच्चों को पढ़ने में कठिनाई होती है वे डैश से प्रभावित होते हैं, बताइए।
आप लोगों को पढ़ाए हैं ना एक्सेप्शनल चाइल्ड, अधिगम अक्षमता वाले बच्चे, जिन बच्चों को पढ़ने में कठिनाई होती है उन बच्चों को क्या कहते हैं? अफेजिया, डिस्कैलकुलिया, डिसलेक्सिया और डिस्ग्राफिया। क्या बोलेंगे पूजा जी?
डिस्लेक्सिया।
डिसलेक्सिया क्या होता है ऐसे बच्चों को? डिसलेक्सिया, ठीक है। डिस्कैलकुलिया हम लोग का मैथ से रिलेटेड हो गया, ठीक है, समझ में आया?
Yes ma'am.
डिस्कैलकुलिया पढ़ने, खाली यहाँ पे पढ़ना दिया है, पढ़ना लिखना दोनों भी दे देना तो भी हम लोग का क्या होगा? डिस्कैलकुलिया। जिस बच्चे को पढ़ने में दिक्कत होगा उस बच्चे को लिखने में भी दिक्कत होगा।
डिस्कैलकुलिन
तो पढ़ना लिखना संबंधित स-, समस्या अगर होते हैं तो हम लोग किसको ऑप्शन में देंगे? डिसलेक्सिया को।
डिस्कैल
डिसलेक्सिया।
Yes ma'am.
बारह, ये भी बारह ही है ना, तेरह। भाषा आकलन का उद्देश्य नहीं है, क्या नहीं है भाषा आकलन का उद्देश्य? बच्चों के सीखने में मदद करना। भाषा आकलन का उद्देश्य है कि बच्चों को हम भाषा सिखाएँगे, बच्चों के सीखने के तरीके के बारे में जानना कि बच्चे किस तरीके से सीख रहे हैं, बच्चों के उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण करना, ठीक है, और बच्चों को अपनी गति से सीखने के अवसर देना। बताइए, आप लोग इसका आंसर खुद दे सकती हैं एकदम इजी वे में। इसका सही आंसर क्या होगा? बच्चों को अपनी गति से सीखने के अवसर देना, अवसर प्रदान करना हम लोग का बहुत अच्छा ऑप्शन है। बच्चों को सीखने में मदद करना, पार और पाइट देना, ये भी अच्छा है। बच्चों को सीखने के तरीके के बारे में जानना कि बच्चे किस तरीके से किसी चीज, हर बच्चा जो है व्यक्तिगत रूप से भिन्न है तो उनके सीखने का तरीका अलग-अलग होता है, तो यह भी जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो इसमें सबसे हम लोग का उत-, कम उद्देश्य वाला क्या दिख रहा है? बच्चों को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण करना। भाषा आकलन के बाद हम बच्चे को तुम पास हो गया, तुम फेल हो गया, बच्चे को कभी भी हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से वर्गीकृत करेंगे, उसको उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण के सु-, की श्रेणी में डालेंगे? नहीं डालेंगे, ठीक है। बच्चों को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण की श्रेणी में नहीं डालना है। हम लोग उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण की श्रेणी में डालें यानी कि बच्चों को वर्गीकृत कर रहे हैं, हम उसको लेबलिंग कर रहे हैं कि तुम पढ़ने में कमजोर है और तुम पढ़ने में तेज है। हमको लेबलिंग करना ही नहीं है, ठीक है। नहीं समझ में आया?
आ गया मैम तीन नंबर।
आप लोग का आवाज बड़ा धीरे आ रहा है, मेरा तो साउंड एकदम फुल है। क्वेश्चन नंबर 114 बोल रहा है कि भाषाई क्षमता के आकलन की दृष्टि से निम्न में से कौन सा प्रश्न सर्वाधिक उचित है? भाषाई आकलन, भाषाई क्षमता, ठीक है, कि किसी बच्चे में उसकी भाषा क्षमता कितनी तीव्र है, कितनी अच्छी है, तो सर्वाधिक उचित क्या होगा यहाँ पे? तुम बजाज, अ, तुम बजाज होते तो चूहे को क्या लिखा है, तुम बजाज होते तो चूहे को कपड़ा देते या नहीं, क्यों? यह बच्चा जो वाक्य बोल रहा है, इस वाक्य का आप लोग को अर्थ समझ में आ रहा है? हम लोग जब भी कोई वाक्य बोलते हैं तो वाक्य का अपना एक सार्थक अर्थ प्रकट होता है। जब वाक्य का सार्थक अर्थ प्रकट नहीं हो रहा है तो वह, वह वाक्य क्या है, एक सार्थक वाक्य नहीं है, वह एक निरर्थक वाक्य है। होता है ना, हमको इसका अर्थ ही समझ में नहीं आ रहा है। दर्जी चूहे की किस बात से डर गया? ठीक है, अगला ये बोल रहा है चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था? ठीक है, इसके बाद बोल रहा है चूहा टोपी पर सितारे क्यों लगवाना चाहता था? तो भाषाई क्षमता के आकलन की दृष्टि से निम्न में से कौन सा प्रश्न सर्वाधिक उचित है, बताइए। आपका भाषाई क्षमता कितना है, हमको ये जानना है। तो आप, आप लोग को हम ये बताए थे अभी सारी और अपसारी बताए थे, खुले अंत वाला प्रश्न और बंद अंत वाला प्रश्न। आप लोग को हम ये खुले अंत वाला प्रश्न और बंद अंत वाला प्रश्न बताए थे, अपसारी और अभिसारी। आप लोग हाँ या ना में जवाब दीजिए,
हाँ।
थोड़ा जोर से बोलिए। पूजा जी हैं?
हाँ मैम, लेकिन नहीं पता हमको बताए हैं कि नहीं।
आप लोग को आप आ, बताए हैं ना प्रियदर्शनी जी, अपसारी और अभिसारी। अपसारी का मतलब होता है खुले अंत वाला प्रश्न।
खुद।
हम आपसे कुछ ऐसा प्रश्न किए जिसका आप हमको आंसर दिए जा रहे हैं, दिए जा रही है, दिए जा रही है, उसका मतलब कितने सारे आंसर्स आप दिए जा रहे हैं, उसका कहीं एंड ही नहीं है, उसका कहीं अंत ही नहीं है। ठीक है, उसका कहीं एंड ही नहीं है, कहीं अंत ही नहीं हो रहा है, ऐसे प्रश्न उसको हम लोग कहते हैं खुले अंत वाला प्रश्न। और बंद अंत वाला प्रश्न ऐसे प्रश्न जिसमें हम आपसे कुछ पूछे, आपने हमको उसका आंसर दिया, स्टॉप। जैसे कि हम आपसे पूछे कि आप बताइए आपका नाम क्या है, आपने कहा मेरा नाम पूजा है, बस फिनिश्ड। उसके अलावा आप इसमें कुछ और जोड़ सकती हैं, बता सकती हैं? नहीं। लेकिन अगर हम आपसे कहते हैं कि आपके नाम का अर्थ क्या है, आपके नाम का कहाँ कहाँ प्रयोग होता है, तो उसके विषय में आप हमको बहुत सारा चीजें बता सकती है, नॉन स्टॉप बोल सकती हैं, उसका कहीं एंड नहीं है, उसका कहीं एंड नहीं है। तो ऐसे प्रश्न जहाँ पे किसी का उसका एंड नहीं होता है, उसके विषय में हम दो चार एग्जाम्पल्स दे सकते हैं, कई सारे अर्थों में उसको बता सकते हैं, ठीक है, बहुत चीजों में उसको विस्तार पूर्वक समझा सक, सकते हैं। वो हम लोग का होता है खुले अंत वाला प्रश्न, उसको हम लोग कहते हैं अपसारी चिंतन। सृजनात्मक बच्चे अक्सर जो होते हैं किस टाइप के होते हैं, अपसारी चिंतन वाले होते हैं। वो किसी चीज को अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग एग्जाम्पल्स देके, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट वे से वो किसी चीज को सोच सकते हैं, समझ सकते हैं और आपको समझा सकते हैं।
और अभिसारी का मतलब होता है, मतलब हम आपसे ऐसा ही प्रश्न पूछ रहे हैं जिसका आप उतना ही आंसर ही दीजिए उस दीजिएगा, उसके बाद आप कुछ बोल ही नहीं सकते हैं। आपका नाम क्या है बेटा? नाम बता दिया। आप कहाँ रहते हो? ये बता दिया। आप क्या खाए हो आज? बता दिया। उसके अलावा वो क्या बोलेगा? हमने उससे उतना ही लिमिट क्वेश्चन ही पूछा। ये बंद अंत वाला प्रश्न है, इसका ये लिमिटेड है। और वो जो है अपसारी जो होता है खुले अंत वाला, वो अनलिमिटेड होता है, उसमें हम जो चाहे वो उसके विषय में विस्तार पूर्वक बता सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कितने सारे ऑप्शंस हैं, इस ऑप्शंस में आपको ढूंढना है कि कौन सा हम लोगों का ब-, खुले अंत वाला प्रश्न है। भाषाई क्षमता, हमें किसी बच्चे की भाषाई क्षमता जाननी है और हम बच्चे को एक ऐसा टॉपिक दे दिए और बोले कि बताओ, वो बच्चा बताया जा रहा है, बताया जा रहा है, तो हमें उस बच्चे की भाषाई क्षमता का नॉलेज हो रहा है। बच्चा नए-नए शब्दों का प्रयोग कर रहा है, अपने मन से बच्चा कहानियां बुन रहा है, उस कहानियों को सजा के बता रहा है, तो हमें उस बच्चे की भाषा क्षमता का ज्ञान हो रहा है। ठीक है, हम आप ही को अभी रिसेंटली बोल देंगे कि पूजा जी हम आपको एक टॉपिक दे रहे हैं कि आप सीटेट का एग्जाम क्यों देना चाहती हैं। ठीक है, सीटेट का एग्जाम आप क्यों देना चाहती हैं और आप हमको इस पे बताइए। तो आप हमको इस पे बताए जा रही हैं, बोले जा रही हैं सीटेट का मतलब ये होता है, सीटेट का एग्जाम हम इसलिए देना चाहते हैं, इससे हम लोग को ये ये बेनिफिट्स होगा, हम गवर्नमेंट सेक्टर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, हमको सरकारी नौकरियां मिल सकती हैं, हम ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, ऐसा होगा वैसा होगा। आजकल इसका आज आजकल इसकी तैयारी के लिए हर लोग जुड़े हुए हैं, हर क्षेत्र में आजकल सीटेट मांग रहा है। आपने अनलिमिटेड जवाब दिया, अंत नहीं है, ये हम लोग का अपसारी हो गया, खुले अंत वाला प्रश्न हो गया। और हम अगर आपसे यही पूछते कि पूजा जी सीटेट का फुल फॉर्म क्या होता है बताइए, तो आपने बता दिया कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, बस इतना ही ना बोलेंगी अगर हम ये पूछ रहे हैं तो। और वहां हम जो पूछे उसमें आप हमको बहुत कुछ बता रही हैं, यहाँ जो पूछे हमने आपसे लिमिटेड क्वेश्चन पूछा, आपने बस उतना का ही आंसर दिया, तो वो हो गया बंद अंत वाला प्रश्न।
Yes ma'am.
अब इसमें से आपको ढूंढना है, हम लोग जहाँ पे अपनी इच्छाओं को, अपने भा-, अपने विचारों को बहुत ज्यादा एक्सप्रेस कर रहे हैं, वहां पे हमारी भाषा, भाषाई क्षमता जो है दूसरों को दिख रही है, प्रकट हो रही है। अब हम आपसे पूछे कि पूजा जी आप सीटेट क्यों करना चाहती हैं, ठीक है, तो आपने जो हमको इतना सारा सब कुछ बताया उसमें हमको आपकी भाषाई क्षमता का पता चला कि आपके पास क्या-क्या भाषाई क्षमता है, आप किस प्रकार से शब्दों को परिस्थितियों के अनुसार सजा के बोल सकती हैं, आप कैसे नए-नए शब्दों का प्रयोग कर सकती हैं, परिस्थितियों के अनुसार कैसे आप अपने स्पीच को अप एंड डाउन करके बोल रही हैं। ये होता है भाषाई क्षमता। जब हम लोग कविता पढ़ते हैं तो कविता में कोई लाइनें ऐसी होती हैं जिसमें हम, जिसमें हम लोगों को थोड़ा उच्च स्वर में बोलना पड़ता है, कोई लाइनें ऐसी होती है जिसको हम लोग को दबे स्वर में बोलना पड़ता है। यह भी एक भाषाई क्षमता का गुण होता है। समझ में आया? जब हम लोग कोई वाक्य को पढ़ते हैं तो जब फुल स्टॉप आता है या खड़ी पाई आती है तो हम लोग को वहां पे थोड़ा ब्रेक लगाना चाहिए, इसके बाद हम फिर नेक्स्ट लाइन को पढ़ते हैं, या कॉमा आता है तो थोड़ा ब्रेक लगा के फिर ने-, आगे वाले लाइंस को पढ़ते हैं। ये होती है भाषाई क्षमता। समझ में आया?
तो हमको यहाँ पे भाषाई क्षमता अपनी बतानी है, तो कैसे बताएँगे? तुम बजाज होते आ, हो, होते तो चूहे को कपड़े देते या नहीं, क्यों? ठीक है, दर्जी चूहे की किस बात से डर गया? अच्छा बताइए, ये जो प्रश्न है दो नंबर ऑप्शन जो है, दर्जी चूहे की किस बात से डर गया? मान लीजिए दर्जी चूहे को किस बात से डर गया कि मैं तुम्हारे कपड़े कुतर दूँगा या फिर काट दूँगा, बस इतना ही ना आंसर देगा। इस बात से अगर डर गया होगा तो बस इतना ही बोल के वो स्टॉप हो गया। थर्ड बोल रहा है चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था? क्वेश्चन दिख रहा है?
Yes मैम दिख रहा है।
Yes.
चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था? तो चूहा अपने सिर को ढकने के लिए टोपी पहनना चाहता था। बस इसका आंसर यहीं पे फिनिश हो जाएगा, हो जाएगा ना। अगला बोल रहा है कि चूहा टोपी पर सितारे क्यों लगवाना चाहता था?
Yes ma'am.
तो चूहा अपनी टोपी को सुंदर बनाने के लिए उस पर सितारे लगवाना चाहता था। सपोज that मान लीजिए हम अपने मन से कहानी गढ़ रहे हैं, तो ये भी यहीं पे स्टॉप हो गया।
मतलब
लेकिन पहला ऑप्शन जो है, तुम बजाज होते तो चूहे को कपड़ा देते या नहीं, बताओ क्यों? तो वहाँ पे वो इमेजिन करेगा कि अगर हम बजाज होते तो चूहे को कपड़ा देते, क्योंकि चूहा जो है ठंड में आ, क्या है, ठंड से आ, ठंड में बहुत ज्यादा परेशान रहता है, ठंडी की वजह से उसकी तबीयत बिगड़ जाती है, इसलिए हम चूहे को कपड़े देते, चूहे को उसके पसंदीदा कपड़ों का कपड़े से चुनवा कर उससे उसके साइज के कपड़े सिलवा देते। ठीक है, इस पे हम बहुत सारी बातें बोल सकते हैं, अपने विचारों को, अपने भावों को अलग-अलग तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को उसकी भाषाई क्षमता का क्या हो रहा है, ज्ञान हो रहा है, पता चल रहा है। इसीलिए ऑप्शन नंबर एक कि तुम बजाज होते तो चूहे को कपड़ा देते या नहीं, क्यों, ये हम लोग का ऑप्शन बिल्कुल सही है, क्योंकि इसमें उसकी भाषा की क्षमता का हमें पता चल रहा है। सर्वाधिक उचित हम लोग का प्रश्न यहाँ पे यही है। समझ में आया या नहीं आया?
आया मैम।
पक्का ना?
Yes ma'am.
हिंदी में भी एटलीस्ट 27 28 आना चाहिए, एकदम मस्ट है। 27 28 हिंदी में आना चाहिए, सीडीपी में 27 28 आना चाहिए, ईवीएस में 30 आउट ऑफ 30 आना चाहिए। ठीक है, और मैथ्स के लिए हम आपको बताएँगे पूजा जी, टेंशन मत लीजिए। 14 हो गया। 15 बोल रहा है बहुभाषीय कक्षा की दृष्टि से कौन सा क्रियाकलाप अपेक्षाकृत अधिक उचित है? बहुभाषा कक्षा, बहुभाषीय कक्षा का मतलब क्या होता है? ऐसी कक्षा जिसमें भिन्न भिन्न भाषाएँ बच्चों के द्वारा बोली जाती है।
मैम क्वेश्चन नहीं दिख रहा है।
नहीं दिख रहा है?
नहीं।
एक मिनट देखिए, वेट कीजिए।
अभी दिख रहा है?
Yes मैम दिख रहा है।
मैम आप दिख रहे हैं।
बहुभाषीय कक्षा की दृष्टि से कौन सा क्रियाकलाप अपेक्षाकृत अधिक उचित है? बहुत भा बहुभाषीय का मतलब जहाँ कक्षा में दो से ज्यादा भाषाएँ बोली जा रही हैं। दो तो मस्ट है, एक हिंदी एक इंग्लिश, इसके अलावा भी कुछ अन्य भाषाएँ का प्रयोग वहाँ पे कक्षा में हो रहा है। तो उस हिसाब से आप कक्षा में किस प्रकार के क्रियाकलाप जो है करवाएँगे जो सब सभी बच्चों के लिए सर्वाधिक उचित होगा। अपनी भाषा के पाँच शब्द बोलो। मान लीजिए कोई बच्चा है जो बंगाली बोलता है, उसको बोलेंगे कि अपनी भाषा के पाँच शब्द बोलो।
नंबर
ये हम एक, एक ऐसा बच्चे से क्रियाकलाप करवा रहे हैं, प्रत्येक बच्चे से जो जो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज जानते हैं, बोलते हैं कि तुम अपने अपनी भाषा में पांच पांच शब्द बोलो। ये एक एक्टिविटी करवाएँगे। दूसरा बोल रहा है अपनी भाषा के पाँच शब्द लिखो, ये एक एक्टिविटी करवा रहे हैं। तीसरा बोल रहा है अपनी भाषा के दस वाक्य लिखो, ये एक एक्टिविटी करवा रहे हैं। और चौथा बोल रहा है कि अपनी भाषा में कहानी सुनाओ। बताइए कौन सा सबसे बेस्ट होगा?
चार नंबर।
फोर्थ नंबर मैम.
फोर्थ नंबर, अपनी भाषा में कहानी सुनाओ। बच्चे को कहानी कहने के लिए, कहानी लिखने के लिए, कहानी सुनाने के लिए जब भी कहा जाता है तो बच्चा क्या होता है, सृजनात्मक बनता है, सृजनशील बनता है। हर चीज तो उसको एकदम परफेक्ट याद नहीं है। देखिए आप छोटे बच्चों को नोटिस कीजिएगा ना, वो कुछ कहानी या कुछ कविताएँ बोलता है, अगर बीच में भूल जाएगा ना तो वो अपने से उसको जोड़ तोड़ के अपने से उसमें स्टोरी बना के वो बोलने लगता है। तो वो क्या कर रहा है, सृजनात्मकता की ओर बढ़ रहा है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बच्चे को बोलेंगे कि तुम अपनी भाषा में हमको कहानी सुनाओ, कहानी सुनाने को कहेंगे। पाँच शब्द लिखने से तो वो तो लिमिट हो गया, बस पाँच शब्द लिख के वो स्टॉप हो गया, पाँच शब्द बोलने से वो स्टॉप हो गया, या फिर दस वाक्य बोलने के बाद वो स्टॉप हो गया। लेकिन कहानी सुना रहा है तो ये तो बढ़, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है ना, इसमें उसका ज्यादा भाषाई ज्ञान हो रहा है। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन हम लोग का ये होगा। सोलह नंबर, पढ़ना लिखना सीखना तब सरल होता है जब उन्हें किसी उद्देश्य के साथ जोड़ा जाए, उन्हें वर्णमाला ज्ञान के साथ जोड़ा जाए, निरंतर अभ्यास कराया जाए या निरंतर परीक्षाओं का आयोजन किया जाए। इसमें बताइए दो ऑप्शन कौन कौन सा कट गया पहले ही, ये बताइए। ऑप्शन नंबर तीन, निरंतर अभ्यास करवाया जाए।
तीन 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 और चार।
तीन और चार हम लोग का ऑप्शन ऐसे ही कट गया पहले ही कि निरंतर अभ्यास करवाया जाए और निरंतर परीक्षाओं का आयोजन करवाया जाए, ये दोनों ऑप्शन हम लोग का ऐसे ही कट गया। रह गया ऑप्शन नंबर एक और दो। पहला, दूसरा बोल रहा है कि उन्हें वर्णमाला ज्ञान से जोड़ा जाए। पढ़ना लिखना सीखना तब सरल हो जाता है जब उन्हें वर्णमाला ज्ञान से जोड़ा जाए या फिर उन्हें किसी उद्देश्य के साथ जोड़ा जाए।
दोनों में से कोई हो जाएगा।
दोनों में से कोई नहीं है।
First number
कौन सा नंबर?
देश के साथ जोड़ा जाए।
किसी उद्देश्य के साथ जोड़ा जाए। आप सीटेट कर रही हैं और आपका कोई लक्ष्य और कोई उद्देश्य ही नहीं है, तो क्या यह पढ़ना लिखना आपके लिए सरल होगा? जब ये चीजें आप किसी उद्देश्य के साथ जोड़ देंगे ना कि नहीं हमको गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब लेना है, हमको एक सरकारी टीचर बनना है, तब ये चीजें आप उद्देश्यपूर्ण जब करेंगी, तब ये चीजें आपके लिए सरल होगी और आप मन लगा के करेंगी।
नहीं मैम।
जब किसी उद्देश्य, बिना किसी उद्देश्य के उद्देश्यहीन रूप से अगर करेंगी तो ये आपके लिए बहुत टफ होगा और आप पढ़ना ही नहीं चाहेंगी, आप कभी अंदर से मोटिवेट ही नहीं होंगी पढ़ने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, जब किसी उद्देश्य के साथ इसको जोड़ा जाए तब ये हमारे लिए क्या हो जाता है, सरल हो जाता है। आप एग्जाम के टाइम में देखिएगा बच्चे को ऐसे पढ़ेगा नहीं, एग्जाम के टाइम में जब उसको टेंशन होगा पढ़ने बैठ जाता है, तो कैसे धड़ाधड़ धड़ाधड़ हर चीजें उसको समझ में आने लगती है और याद होने लगता है। चलिए अगला 16 के बाद 17। भाषा के दो पक्ष होते हैं, एक संरचनात्मक पक्ष और दूसरा डैश पक्ष। क्या होता है? भाषा के दो पक्ष होते हैं, याद रखिएगा। एक उसका पक्ष होता है संरचनात्मक और दूसरा उसका पक्ष होता है भा, भावात्मक। ठीक है, एक क्या होगा उसका संरचनात्मक पक्ष होगा और एक उसका भावनात्मक पक्ष होता है, जो उसके भावनाओं से जुड़ा होता है।
संरचनात्मक और दूसरा भावना।
समझ में आया?
मैम।
ये याद रहेगा ना? तो भाषा के दो पक्ष हो गए, एक संरचनात्मक पक्ष, एक भावनात्मक पक्ष। साहित्य अठारह नंबर, एक सौ अठारह। भाषाई क्षमताओं के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है? भाषाई क्षमता यानी कि हम बोलने में कितने स्पष्ट हैं, हम कैसी परिस्थिति में किन शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, कैसी परिस्थिति में कैसे बोल रहे हैं, तो कौन सा कथन उचित नहीं है? भाषाई क्षमताएं एक दूसरे को प्रभावित करती है। ठीक है, भाषाई क्षमताएं एक क्रम से नहीं सीखी जाती है। भाषाई क्षमताएं एक क्रम से सीखी जाती हैं। हम लोग सुबह पल्ली का एक क्रम होता है, सबसे पहले सुनना, फिर बोलना, फिर पढ़ना, फिर लिखना, हम लोग एक क्रम से सीखते हैं। हाँ, भाषा अर्जन जो होती है बहुत ही सहजता के साथ होती है। भाषा अर्जन जो हम लोग करते हैं, भाषा अर्जन से अगर क्वेश्चन आएगा तो वो क्या होता है, भाषा अर्जन बच्चों के लिए सहज होती है, लेकिन भाषा का विकास या फिर भाषा सीखना बच्चों के लिए क्या होता है, कठिन होता है। ठीक है, याद रखिएगा, अगर भाषा अर्जन से क्वेश्चन आए और वहां पे सहज और जटिल दिया है तो भाषा अर्जन क्या होता है, सहज होता है बच्चों के लिए, लेकिन भाषा विकास जो होता है वह क्या होता है, जटिल होता है, या फिर भाषा सीखना वह क्या होता है, जटिल होता है। बच्चे अपनी मातृभाषा बड़े ही सहजता के साथ सीख लेते हैं, लेकिन कक्षा में जाते हैं स्टैंडर्ड लैंग्वेज सीखने में हम लोग देखिए हिंदी फट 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 पढ़ लेते हैं, बोल लेते हैं, समझ लेते हैं, लेकिन वही जब हम लोग स्कूल में जाते हैं और इंग्लिश बोलना पड़ता है, इंग्लिश पढ़ना पड़ता है, लिखना पड़ता है, हम लोग के लिए कितना टफ हो जाता है, होता है ना।
तो ये दो क्वेश्चन इस टाइप का भी आता है, याद रखिएगा। एक सहज होता है और एक जटिल होता है। तो चलिए इसमें बोल रहा है कि भाषाई क्षमता एक क्रम से सीखी जाती है। भाषाई क्षमता एक क्रम से सीखी जाती है। भाषाई क्षमता में समझ अंतर्निहित होती है और जो कुछ भी हम लोग भाषाई क्षमता सीखते हैं वो अपने समझ के आधार पर सीखते हैं। तो यह भी सही है, चार भी सही है, तीन भी सही है। नंबर एक बोल रहा है कि भाषाई क्षमता एक दूसरे को प्रभावित करती है। हाँ, अगर कोई बच्चा मान लीजिए गूँगा है, वह बोल ही नहीं पा रहा है, तो वह सुन के किसी शब्द का जब प्रोनाउंसिएशन ही नहीं कर पा रहा है, अपने फीलिंग्स को बता ही नहीं पा रहा है, तो उसका एक पक्ष दूसरे पक्ष को प्रभावित कर रहा है, कर रहा है ना। या फिर कोई बच्चा जो है वो बहरा है, वह सुन ही नहीं सकता है, वह किसी के बातों को सुन ही नहीं पा रहा है, तो वो क्या प्रतिक्रिया देगा, वो क्या बोलेगा, उसको बोलने आ रहा है फिर भी वो नहीं बोल पाएगा, नहीं बोल पाएगा ना। तो एक पक्ष दूसरे पक्ष से प्रभावित होता है। तो भाषाई क्षमता जो है एक दूसरे से क्या होती है, प्रभावित होती है। भाषाई क्षमता एक क्रम से सीखी जाती है। भाषाई क्षमता में समझ अंतर्निहित होता है, ठीक है। भाषाई क्षमता एक क्रम से नहीं सीखी जाती, यहाँ पे ये ऑप्शन हम लोग का क्या है, गलत है। भाषाई क्षमता के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है, तो भाषाई क्षमता एक क्रम से नहीं सीखी जाती। समझ में आया? नहीं आया?
आया मैम।
नहीं आया। नहीं आएगा तो आप लोग हमसे क्वेश्चन फिर से पूछिएगा, ठीक है, डाउट क्लियर कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है ना।
नहीं मैम।
उन्नीस नंबर, एक सौ उन्नीस नंबर, विद्यालय की पाठ्यचर्या सहगामी क्रियाएँ ऐसी हो जो बच्चे को डैश के अवसर प्रदान करे। विद्यालय में पाठ्यचर्या के दौरान बच्चों को जो सहगामी क्रियाकलाप कराए जाते हैं, यानी कि समूह में जो क्रियाकलाप कराए जाते हैं, वह क्रियाकलाप ऐसे हो जो बच्चों को डैश के अवसर प्रदान करे। किस चीज के? मौखिक अभिव्यक्ति के, कि अपनी बातों को अभिव्यक्त करना, लिखित अभिव्यक्ति के, भाषा प्रयोग के या अभिनय के।
मौखिक।
बताइए तो क्या होगा?
मौखिक।
पूजा जी?
ऑप्शन फिर से बोलिएगा मैम।
ऑप्शन है मौखिक अभिव्यक्ति, लिखित अभिव्यक्ति, भाषा प्रयोग या फिर अभिनय।
भाषा प्रयोग में।
भाषा प्रयोग। विद्यालय की पाठ्यचर्या देखिए ना, फिल इन द ब्लैंक्स में आपको क्या सूट कर रहा है वो भी देखा जाता है, उस तरह अनुसार भी हम लोग आंसर सूट कर देखते हैं। विद्यालय की पाठ्यचर्या सह सहगामी क्रियाएँ ऐसी हो जो बच्चे को डैश के अवसर प्रदान करे।
क्या होगा? जहाँ हम बोले थे, आप लोग को बताए थे ट्रिक में कि जहाँ संप्रेषण की बात आए, मौखिक संप्रेषण की बात आए, वो सबसे बेस्ट ऑप्शन है, यानी कि मौखिक अभिव्यक्ति। संप्रेषण का मतलब हो गया अभिव्यक्ति, संप्रेषण का मतलब ही हो गया क्या? अभिव्यक्ति। यहाँ पे क्या होगा, बच्चों को मौखिक अभिव्यक्ति के अवसर प्रदान करे सहभागी क्रियाकलापों में, वो सबसे हम लोग का क्या होगा यहाँ पे बेस्ट होगा। ठीक है, लिखित अभिव्यक्ति के माध्यम से भी बच्चे वहां पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, लेकिन मौखिक अभिव्यक्ति में, लिखित अभिव्यक्ति में बच्चे बहुत कुछ नहीं लिख पाते हैं, लेकिन मौखिक अभिव्यक्ति में उनके मन में जो कुछ भी विचार है, जो कुछ भी है, वो सभी चीजें वो व्यक्त करते हैं। इसीलिए मौखिक अभिव्यक्ति बहुत ज्यादा हम लोग का क्या है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, question number twenty, last question बोल रहा है भाषाई क्षमताओं के विकास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? बच्चों का भाषाई क्षमता का हमको विकास करना है तो सर्वाधिक महत्वपूर्ण, इसका आंसर आप लोग दीजिए और एक फट से आंसर दीजिए। रेडियो, टेलीविजन, अंतःक्रिया या परीक्षाएं?
अंतःक्रिया।
अंतःक्रिया।
अंतःक्रिया। बच्चे समाज के साथ इंटरेक्ट होंगे, अंतःक्रिया करेंगे तो बच्चों की भाषाई क्षमताओं का विकास सबसे ज्यादा होगा। आया समझ में? तो हिंदी में कम से कम एटलीस्ट कोशिश कीजिए कि 28 29 आए, सीडीपी में 28 29 आए, ठीक है। ईवीएस में 28 29, इवन 30 तक आ सकता है, 30 तक आ सकता है हम लोग का ईवीएस में। ओके, रह गया हम लोग का मैथ्स।
Yes.
मैम मैथ नहीं ना आ रहा।
अगर इस इस तीन में भी आप लोग अगर 25-25 भी लाती है ना, 25 दूनी 50, 25 यही 75,
पचहत्तर।
75 ही हो रहा है नहीं। और मैथ्स में आप लोग को थोड़ा बहुत क्वेश्चन अपने मन से अगर सॉल्व करके मान लीजिए 10 नंबर भी मैथ्स में लाती हैं तो आप लोग का 85 आ गया, आप लोग पास हो गई।
मैथ थी तो
अगर जनरल में है तो 90 चाहिए, और जनरल में नहीं है, एस सी एस टी में आती है या फिर ओबीसी में आती है तो 82 में पास, 82 में भी पास। कोशिश कीजिए, ठीक है।
Yes.
समझ में आया?
Yes ma'am.
नहीं समझ में आया? चलिए कुछ और चीजें आप लोगों को करवाते हैं जिससे आप लोगों का मार्क्स थोड़ा बढ़े।
आया मैम।
अभी तो हम लोग 75 पे ही अटक गए। मैथ्स, सबसे पहले मैथ्स का सीडीपी सॉल्व कर लेना है, ठीक है। न्यूमेरिकल को हाथ नहीं लगाना है, मैथ्स का सीडीपी सॉल्व करना है। अगर समझ में आ रहा है तो समझ के अनुसार, नहीं समझ में आ रहा है तो ट्रिक के अनुसार, लेकिन छोड़ना नहीं है। समझ में आया? छोड़ के कुछ भी नहीं आना है। देखिए क्वेश्चन नंबर 32 स्क्रीन पे दिख रहा है ना?
Yes.
बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 32 बोल रहा है कि एक शिक्षिका कक्षा 2 के बच्चे को कागज पर कुछ बिंदु बनाने के लिए कहती है, ठीक है। उसके बाद वह बच्चों को उसी कागज पर एक आयत बनाने को कहती है, ठीक है, जो उस बिंदु से होकर नहीं गुजरता है। पहले क्या बोल रही है, कुछ बिंदु बनाने को कह रही है, फिर उसी कागज पर एक आयत बनाने को कह रही है, लेकिन वह जो आयत बना वो उन बिंदुओं से होकर नहीं गुजरता है। तो फिर वह बच्चे को आयत के भीतर जो बिंदु है उन्हें गिनने के लिए कहती है। अब जो बिंदु जो आयत के भीतर चले गए हैं उसे वो क्या बोल रही है, गिनने के लिए कह रही है। एक मिनट, बहुत छोटा हो गया। गिनने के लिए कहती है। तो इस गतिविधि के माध्यम से वह निम्न में से क्या नहीं पढ़ा सकती है, बताइए। ये जो गतिविधि बच्चों को करवा रही है, पहले एक पेपर पे डॉट बनवाई, फिर बोली आयत बनाओ। अब आयत के अंदर जो बिंदु हैं उस बिंदुओं को गिनने के लिए कह रही है। तो इस गतिविधि के माध्यम से वह निम्न में से क्या नहीं पढ़ा सकती है, बताइए तो बच्चे को। संख्या की तुलना, आयत का क्षेत्र, अंदर बाहर और स्थानीय समझ, वो क्या नहीं पढ़ा सकती है बच्चों को। इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन
स्थानीय समझ।
स्थानीय समझ। स्थानीय समझ इससे बच्चों को नहीं मिल रहा है। एक मिनट वेट कीजिए।
हाँ, हाँ, हैं?
रहने दो। रहने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हम्म, हाँ, लंबा लंबा। हम्म, तुम तुम्हारे तुम्हारे ही एरिया में घुस रहा है, तुम समझो। अभिषेक अभिषेक कहाँ का है? कौन कौन उसका पंचायत है? सोनपुरा वाला के साथ है। अरे हमको सब पता है। हम्म, तुम उसी एरिया में घुस रहा है, सोनपुरा में, समझा। हम्म, हम्म, सोनपुरा में स्कूलों का बात चल रहा है। इन लोग के साथ कौन मुखिया था? जिसके जिस जिस काम के लिए उड़ रहा था ना, वो काम तो निशिकांत करके निकल गया।
अच्छा सॉरी मेरा म्यूट था।
इसीलिए ना आवाज नहीं आ रहा था।
और हम आप लोगों को तब से हेलो हेलो बोले जा रहे हैं, हमको लगा क्यों नहीं कोई <laughs> बोल रहा है।
आवाज आई
अच्छा। चलिए, बोल रहा है कि एक शिक्षिका कक्षा 2 के बच्चों को कागज पर कुछ बिंदुएँ बनाने के लिए कहती है। उसके बाद वह बच्चों को उसी कागज पर एक आयत बनाने को कह रही है, जो कि उस बिंदु से होकर नहीं गुजरता है। तो फिर वह बच्चों को आयत के भीतर जो बिंदु है, उन्हें गिनने के लिए कहती है। तो इस गतिविधि के माध्यम से वह निम्न में से क्या नहीं पढ़ा र पढ़ा सकती है बच्चे को? बताइए। बच्चे को वो बिंदुओं के माध्यम से संख्या की तुलना तो करना सिखा रही है, 1 बिंदु, 2 बिंदु, 3 बिंदु या फिर इस इस बिंदु को इस बिंदु से मिलाया जाए तो एक रेखा बनेगा, दूसरी रेखा बनेगी। तो संख्या की तुलना तो बच्चों को करवा रही है इससे, ठीक है? बिंदुओं के द्वारा वह बच्चे को अंदर और बाहर का भी ज्ञान बता रही है कि बिंदु अंदर है बॉक्स के और बॉक्स के अ, और बिंदुओं के बाहर हम लोग का अपना एक आयत बना हुआ है, अंदर और बाहर का भी ज्ञान बता रही है। स्थानीय समझ भी बता रही है बच्चों को उन बिंदुओं के माध्यम से। ठीक है? एक स्थान से दूसरे स्थान की समझ भी बता रही है वो बिंदुओं के माध्यम से।
दो
कैसे बता रही है स्थानीय समझ? देखिए, बिंदु जो है आयत के मान लीजिए उत्तर दिशा में है, लंबाई की तरफ है, चौड़ाई की तरफ है, उत्तर में है, दक्षिण में है, किस दिशा में है, तो इससे स्थानीय समझ की भी ज्ञान वह बिंदुओं के माध्यम से बच्चे को दे रही है। वह बच्चों को क्या नहीं उसमें बता सकती है? तो आयत का क्षेत्रफल वह बिंदुओं के माध्यम से बच्चे को नहीं बता सकती है।
आयत का क्षेत्र
हमको आयत और बिंदु उन दोनों का प्रयोग करके बच्चे को कुछ चीजों को बताना है। तो हम लोगों ने उस बिंदु और आयत के माध्यम से बच्चे को संख्या का ज्ञान करवाया, उस बिंदु और आयत के माध्यम से अंदर और बाहर का ज्ञान करवाया, उस बिंदु और आयत के माध्यम से बच्चे को स्थानीय समझ का भी ज्ञान करवाया। हम उस बिंदु के माध्यम से और उस आयत के माध्यम से बच्चे को क्षेत्रफल नहीं बता सकते हैं। क्योंकि लंब क्षेत्रफल क्या होता है? पूरे बॉक्स का, पूरा जो हम लोग का फिल हो गया, ठीक है? पूरा लंबाई चौड़ाई सबका हम लोग क्या कर लिए, उसके अंदर जितने भी हम लोग के पार्ट्स हैं सबको कवर कर लेना, वो हम लोग का क्या कहलाया है? आयत कहलाएगा। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? दो गुने लंबाई जोड़
गुना लंबाई गुना चौड़ाई।
लंबाई गुने चौड़ाई, सॉरी लंबाई गुने चौड़ाई, लंबाई जितना है चौड़ाई कितना है, सबको हम लोग क्या किए, इंक्लूड कर लिए। तो उसमें हम लोग का बिंदु जो है पूरी तरह से उसमें इंक्लूड हो गया, तो यहाँ पे हम लोग उसको बच्चे को क्षेत्रफल का ज्ञान नहीं दे सकते हैं। ठीक है, समझ में आया?
Yes.
हम लोग बच्चों को वहां पे क्षेत्रफल का ज्ञान नहीं दे सकते हैं। जो छोटा छोटा क्वेश्चन है आप लोग जो सॉल्व कर सकती हैं हम वैसे बता रहे हैं। देखिए 708 में कितने दहाई यानी कि 10 हैं, इसको निकालना बहुत इजी है। क्या करेंगे, सात सौ, 708 है ना, उसको डिवाइड कर दो, दहाई कितना है ना, दहाई पूछ रहा है ना, उसको 10 से डिवाइड कर दीजिए फटाफट।
टाइम कहाँ? नहीं।
10 से उसको भाग दे दिए तो 10 सत्ते 70 और 8 जाएगा कटेगा नहीं तो एक शून्य ऊपर चला गया तो 70 बार में जा रहा है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन तो सॉल्व कर सकती हैं ना आप लोग फटाफट। ये सब क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, ये सब क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। और अगर टाइम मिले तो जो बड़े बड़े क्वेश्चन है उसको भी सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। अपने साथ पेन पेंसिल लेकर जाना है, ठीक है, अपने साथ पेन पेंसिल लेकर जाना है और वहां पे आप लोगों को पेपर मिलेगा मैथ्स का क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, लेकिन अपना पेन पेंसिल सब हम लोग को लेकर जाना है। हो सके तो हाथ में घड़ी, वहां पे घड़ी वड़ी सब दीवार में टंगा रहता है, ठीक है, घड़ी नहीं ले जाइएगा तो घड़ी नहीं ले जाइएगा क्योंकि वो घड़ी वो लोग ले जाने देगा ही नहीं अंदर, क्योंकि आजकल सब स्मार्ट वॉच पहनता है ना, तो घड़ी नहीं ले जाने देगा, ठीक है। तो 708 में अगर दहाई कितना है हम लोग को पता करना है, 10 कितना है तो 10 से भाग दे दिए, हम लोग का आंसर फट से निकल आया। आगे देखिए बोल रहा है, ये क्वेश्चन आप लोग क्वेश्चन बड़ा देख के घबराइएगा नहीं, देखिए बहुत इजी है। ये बोल रहा है 6 अंकों की एक संख्या में हजार के स्थान पर अंक 4 है, हजार के स्थान पर दिख रहा है इकाई दहाई सैकड़ा हजार, 4 है, ठीक है। दहाई के स्थान पर जो अंक है, दहाई के स्थान पर क्या है, 2 है, वह हजार के स्थान के अंक का 2 गुना है, यानी कि हजार पे जो हम लोग का स्थान अंक है उसका वह 2 गुना है, ठीक है। ये थोड़ा रीजनिंग वाला सम्स हो जाता है। तो सैकड़े के स्थान का अंक हजार के स्थान के अंक का आधा है। सैकड़े का स्थान कौन सा हो गया, इकाई दहाई सैकड़ा, यानी कि 8, सैकड़ा यानी कि 100, सैकड़े के स्थान पर क्या है हम लोग का अंक का आधा है, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, केवल हम लोग को जो पहला अंक 4 दिया है ना, उसी 4 अंक से हम लोगों को ये रीजनिंग सॉल्व करना है, उसी 4 से हम लोगों को वो सॉल्व करना है। बोल रहा है 6 अंकों की संख्या में हजार के स्थान पर अंक 4 है। सबसे पहले पॉइंट दे दीजिए, क्या दे दीजिए पॉइंट, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दे दिए पॉइंट। पॉइंट पे हम लोग क्या बैठा दिए, हजार को बोल रहा था ना 4, हजार पे बैठा दिए 4। अब उसके अनुसार जैसे जैसे वो बोल रहा है वैसे वैसे संख्या बैठाते जाएंगे बिंदु पे। दहाई के स्थान पर जो अंक है वह हजार के स्थान के अंक का 2 गुना है, तो दहाई इकाई दहाई यानी कि 10वें स्थान पर दूसरे स्थान पर क्या हो जाएगा, 4 का 2 गुना क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा।
चार का दो गुना आठ हो जाएगा, बस बिंदु पर बैठाते जाना है। सैकड़े के स्थान पर अंक हजार के स्थान के अंक का आधा है। सैकड़ा गिनिए, इकाई दहाई सैकड़ा, यानी कि सौवें स्थान पर कितना है? सैकड़े के स्थान पर अंक हजार के स्थान का आधा है। हजार पर क्या था? चार था, चार का आधा हो जाएगा दो, यानी कि आठ दो और सॉरी चार दो और आठ, इस तरीके से करके बैठाते जाना है। इसके बाद क्या बोल रहा है, कहाँ चला गया? दस हजार के स्थान पर स्थान का अंक हजार और सैकड़े के स्थान के आंकड़ों का जोड़ है। अब दस स्थान, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, दस हजार पर क्या बोल रहा है कि जो आपका अंक हजार और सैकड़े पे जो अंक है ना, उन दोनों को जोड़ दीजिए और जोड़ के जो आएगा वहां पे दस हजार पर बैठा दीजिए। ठीक है, आपका सैकड़े पे स्थान, सैकड़ा पे क्या था? सैकड़ा पे हम लोग का क्या था? दो था। बनाइए इसको आप लोग अपने से, बनेगा ये,
Yes ma'am.
बनाइए फटाफट बनाइए। देखिए हम कॉपी नहीं लिए ना, इसीलिए हम भी भूल गए फिगर। रुकिए हम कॉपी निकालते हैं, कॉपी निकालते हैं।
पहले किए थे काम अभी तक नहीं करा।
अरे बाप रे, ये सब छोटा छोटा सम्स है और ज्यादा कंफ्यूज होने वाला नहीं है। बस हम लोग को क्या करना है, बनाना है, वहां पे थोड़ा सा दिमाग इस्तेमाल करके।
हम्म। अच्छा।
इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, ठीक है।
उसी से उससे बात करता है नहीं।
इकाई दहाई सैकड़ा
तो लोग नहीं बोला तो सही बता हुआ।
हजार, हजार के स्थान पे चार है, दहाई के स्थान पर जो अंक है वह हजार के स्थान का दो गुना है, इकाई दहाई यानी कि आठ।
वेंडर बन
इसके बाद सैकड़े के स्थान पर आ, स्थान का अंक हजार के स्थान के आधा है, इकाई दहाई सैकड़ा यानी कि दो आधा है। इकाई के स्थान का अंक सैकड़े के स्थान के अंक का आधा है, सैकड़ा इकाई दहाई सैकड़ा यानी कि वन हो गया।
वाला जो
तो दस हजार के स्थान पर आ, स्थान का अंक हजार और सैकड़े के स्थान के अंक का जोड़ है, हजार और सैकड़ा।
सब ये बात सबको पता है। नहीं
लाख के स्थान का अंक दस हजार के स्थान के अंक का आधा है यानी कि तीन।
पैसा खिला के
तो संख्या क्या होगी, क्या बना बताइए तो। मेरा तो संख्या बना है, देखिए
1 नंबर।
वन नंबर। आपका क्या बना पूजा जी?
क्या बना पूजा जी?
ये छह अंक लेना है ना?
करवा है।
जैसे जैसे इंस्ट्रक्शन बोल रहा है वैसे वैसे बताते बताते जाइए बताते जाइए ना। देखिए मेरा बन रहा है अंक तीन छह चार दो आठ वन। देखिए है आंसर में तीन छह चार दो आठ one, option number चार है।
Yes ma'am हो गया।
यही बनेगा ना पूजा जी?
छह अंक। दो चार चार
आप पहले बिंदु बैठाइए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख।
दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख। लाख तक तो बैठा है।
अब जैसे जैसे खाली एक अंक दिया है और उसी एक अंक पे सारे अंक को बैठा देना है। देखिए वहां पे बोल रहा है हजार के स्थान पर क्या है?
छह अंकों की एक संख्या चार है।
हजार के स्थान पर चार बैठाइए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, हजार के स्थान पे चार बैठा दी।
हाँ बैठा दिए। और हाँ दहाई के स्थान पर जो अंक है।
अब दहाई के स्थान पर जो अंक है वह हजार के स्थान के अंक का दो गुना है,
चार से दो गुना है मतलब आठ।
आठ। तो दहाई के स्थान पर आठ बैठा दीजिए, आठ हो गया।
इकाई दहाई के स्थान पर आठ। Yes. और सैकड़े के स्थान पर अंक हजार आधा है।
सैकड़े के स्थान का अंक हजार के स्थान के अंक का आधा है, आधा। खाली एक ही अंक से सारा अंक बन रहा है, एट।
मतलब एक।
हजार के स्थान पर,
दहाई के स्थान पर वन।
हजार के स्थान पर क्या था? चार था।
Yes.
हजार के स्थान पर चार था, तो सैकड़े के स्थान पर जो अंक आएगा वो हजार के स्थान का आधा है, तो आधा चार का आधा दो होगा, चार का आधा दो होगा।
एक। Yes.
अब बोल रहा है कि इकाई के स्थान का पर जो हम लोग का अंक है वो हम लोग का क्या है? सैकड़े के स्थान का आधा है, तो सैकड़े के स्थान पर दो है, तो दो का आधा एक होगा, एक होगा।
जी वन होगा।
अब क्या बोल रहा है कि दस हजार के स्थान पर जो हम लोग का संख्या आएगा वह हजार और सैकड़े, यह दोनों कौन कौन सा, हजार और सैकड़ा दोनों का ही योगफल है।
Yes.
तो हजार और सैकड़ा को जोड़िए, हजार के स्थान पर चार है और सैकड़ा के स्थान पर दो है, तो दोनों को जोड़ दिए तो आ गया छह, छह आ गया।
छः।
अब बोल रहा है कि Lakh के स्थान पर जो संख्या है वह दस हजार संख्या का आधा है, दस हजार के स्थान पर जो संख्या है ना उसकी आधा, उसका आधा है, तो छह का आधा तीन होगा।
Yes. अच्छा सिक्स का थ्री।
हाँ, तो तीन छह चार दो आठ एक बना आंसर, ऑप्शन नंबर चार।
तो नंबर हाँ।
मधुकर मधुकर
इजी है,
Yes.
है ना इजी, बस थोड़ा समझने का जरूरत है,
फील्डिंग कर रहा था मधुकर में सोमपुरा।
ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि फरहान के पिता उसे कुछ आमों को समूह में व्यवस्थित करने के लिए कहते हैं, वह दो दो के समूह में आम लगाता है, ठीक है, दो दो के समूह में आम लगा रहा है, यानी कि दो दो का जोड़ा बना रहा है, तो एक आम बच जाता है। कितना आम बच जाता है? दो दो का सबका जोड़ा बन रहा है, लेकिन एक आम का जोड़ा नहीं बनता है, एक आम बच जाता है। फिर वह तीन तीन और सात के समूह में आम व्यवस्थित करता है।
जब एक का जोड़ा नहीं बनता है तो फिर से वो जोड़ा बनाता है। अब वो कितने कितने का जोड़ा बना, कितने कितने का समूह बना रहा है, तीन तीन का समूह बना रहा है, एक ग्रुप में तीन तीन आम को रख रहा है और उसको आम को सात के समूह में व्यवस्थित करता है, तब भी एक आम बच जाता है। ठीक है, तो वह जानता है कि आमों की संख्या पचास से क्या है, कम है।
नलजीरा में नलजीरा बात करेगा ठीक है।
किससे कम है?
नलजीरा में ना ठीक है काम करेगा।
पचास से कम है। तो यदि वह उन्हें पांच के समूह में लगाता है तो कितने आम बचेंगे बताइए तो?
नब्बे हजार रुपया हमको दीजिए, हम काम देते हैं आपको।
पचास से आम कम है और यदि वह उन्हें पांच के समूह में लगा रहा है तो कितने आम बचेंगे?
हम कहते हैं कि नब्बे हजार रुपया मांग रहा है। हम बोले बहुत बिहार
पांच से कटने वाली संख्या कौन कौन सी है जिसका अंतिम फिगर पांच, अगर किसी भी फिगर को आपको पांच से डिवाइड करना है तो उसका लास्ट का अंक पांच होना चाहिए या फिर लास्ट का अंक जीरो होना चाहिए, तभी तो वो पांच से पूरी तरह से डिवाइड होगी, होगी ना।
किसी को जानते हैं कौन माफिया है क्या है उसको हम बोले हैं। हम नहीं जानते। हम हम किसी को जानते नहीं हैं कौन माफिया है क्या है क्या नहीं
किसी भी संख्या को अगर आपको पांच से पूरी तरह से डिवाइड करना है तो कितनी भी बड़ी संख्या क्यों ना हो, उसका अगर लास्ट में पांच होगा ना तो वो पांच से पूरी तरह से कट जाएगा, और अगर उसका लास्ट में जीरो होगा तो भी वो पांच से पूरी तरह से कट जाएगा।
है।
तो आप पचास को अगर पांच से डिवाइड करते हो तो दस बार में तो पूरी तरह से कट जाएगा, लेकिन संख्या बोल क्या रहा है कि वह पचास से कम है,
पैसा पैसा ले लेगा तो वो कम हो जाएगा।
पचास से कम है ना। तो यदि वह उन्हें पांच के समूह में लगाता है, पांच पांच के समूह में लगाता है, तो कितने आम बचेंगे बताइए तो? पचास से कम हो गया, यानी कि वो फोर्टी नाइन है, चाहे फोर्टी एट है, चाहे फोर्टी सेवन है, कुछ भी है, तो वह अपना एक समूह का निर्माण नहीं कर पाएगा, कंप्लीट समूह नहीं बन पाएगा। ठीक है, वो कंप्लीट समूह नहीं बन जाए। मान लीजिए फोर्टी नाइन है और उसको हम पांच से डिवाइड करेंगे तो पांच नवा पैतालीस, कितना का हम लोग का बच, बच गया यहाँ पे? चार बच जाएगा।
चार।
हाँ, चार बच जाएगा। ऑप्शन में कहीं हम लोग का चार नहीं। अगर मान लीजिए हम लोग का फोर्टी एट है, चाहे फोर्टी सेवन का समूह बनता है, फोर्टी सेवन ही आम है, और पांच से
तीन है।
फिर पहले बात करेगा।
पांच नवा
पैंतालीस।
पैंतालीस, तो कितना बच रहा है? दो का, दो का हम लोग का बच रहा है।
छोटू का है।
Yes.
शून्य तो होगा नहीं क्योंकि पचास तो है नहीं, तो शून्य होगा नहीं हम लोगों का। क्या होगा हम लोग का ऑप्शन में यहाँ पे?
हाँ तो नहीं दिए ना पैसा। अभी वाला आएगा पैसा तो उसमें से ले जाकर सबको दे देंगे।
Two two.
रखा। हम्म।
अच्छा, इस क्वेश्चंस को आप लोग छोड़िए, इस सब ना ब्लैक बोर्ड पे हम बताएंगे, कल आएंगे तो।
है ना।
ठीक है, इसको हम ब्लैक बोर्ड पे बताएँगे, ये सब ब्लैक बोर्ड वाला सम्स है। ये वाला देखिए 36 नंबर देखिए, देखिए 36 नंबर में आपको खाली माइंड का खेल है, किसके बीच कितना का गैपिंग हो रहा है बस वो ध्यान रखना है। बोल रहा है कि अनुक्रम शून्य है, एक है, एक है, फिर दो है, फिर तीन है, फिर चार नहीं है, चार के बाद एक स्किप कर दिया, पांच आया, ठीक है।
हाँ।
पांच के बाद फिर देखिए, पांच के बाद छह नहीं आ रहा है, सात नहीं आ रहा है, यानी कि दो स्किप कर दिया, दो हटा दिया, आठ आ रहा है।
पाँच के बाद तीन एक
आठ के बाद नौ नहीं आ रहा है, दस नहीं आ रहा है, ग्यारह नहीं आ रहा है, बारह नहीं आ रहा है, चार स्किप कर दिया, तेरह आ गया, ठीक है।
तेरह
एक एक बढ़ाते जा रहा है, देख रही है, देख लीजिए कितना कितना का वो गैपिंग कर रहा है। तेरह आया, तेरह के बाद चौदह नहीं आया, पंद्रह नहीं आया, सोलह नहीं आया, सत्रह नहीं आया, अठारह भी नहीं आया, उन्नीस भी नहीं आया, बीस भी नहीं आया, कितना आ रहा है, इक्कीस आ रहा है। कितना आया, इक्कीस। चार का गैपिंग हुआ, चार के बाद सात का गैपिंग हुआ। अब देखिए इक्कीस के बाद कितना का गैपिंग हो रहा है, इक्कीस के बाद बाईस नहीं आया, तेईस नहीं आया, चौबीस नहीं आया, पच्चीस नहीं आया, छब्बीस नहीं आया, सत्ताईस नहीं आया, अट्ठाईस नहीं आया, उनतीस नहीं आया, तीस भी नहीं आया, इकतीस भी नहीं आया, बत्तीस भी नहीं आया, तैंतीस भी नहीं आया, कितना आ रहा है, चौंतीस आ रहा है।
बत्तीस तैंतीस सात का गैपिंग है।
कितना का गैपिंग हो रहा है, कितना का गैपिंग है,
सात।
सात का गैपिंग है। अब बताइए कितना का गैपिंग होगा। पहले चार का गैपिंग हुआ, फिर सात का गैपिंग हुआ, और सात के बाद अब कितना का गैपिंग हुआ, कितना का गैपिंग हो गया, थर्टी फोर में से आप थर्टी वन माइनस की तो यहाँ पे हो गया हम लोग का तीन और एक तेरह का गैपिंग हुआ। आप नंबर को काउंट देखिए, नंबर को देखिए, चार फिर सात फिर तेरह, ठीक है। कितना कितना का डिफरेंस हो रहा है सबके बीच में, ये फाइंड आउट कीजिए।
एक
कि, कितना का डिफरेंस हो रहा है सबके बीच में।
चार के बाद तेरह के बाद वन का गैपिंग है, एट के दो का गैपिंग है।
अगली संख्या क्या होगी हमारी, तेरह का गैपिंग है ना, चार, चार के बाद सात, सात के बाद तेरह, तो तेरह के बाद हम लोग का कितना का गैपिंग हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे हम लोग की एक संख्या दी गई है थर्टी फोर, फोर्टी सेवन, तेरह का गैपिंग होगा नहीं, तेरह से ज्यादा का होगा गैपिंग। कितना का गैपिंग होगा नेक्स्ट फिगर में हम लोग का ट्वेंटी वन का गैपिंग होगा, इक्कीस का गैपिंग होगा, इसीलिए यहाँ पे संख्या हम लोग का हो जाएगा, आंसर हो जाएगा thirty three number, option number three fifty five, option number three fifty five, इक्कीस का गैपिंग होगा।
ठीक है, ये केवल माइंड का खेल है, आपको केवल फाइंड आउट करना है कि सबके बीच कैसे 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 गैपिंग्स हो रहे हैं। तो यहाँ पे कितना का गैपिंग हो जाएगा हम लोग का, 21 का गैपिंग होगा। 13 का गैपिंग हुआ, 13 के बाद हम लोग का 21 का गैपिंग होगा। जितने ऑड फिगर हैं ऐसे गैपिंग चल रहा है हम लोगों का। आप लोग नोटिस कीजिएगा जितने भी गैपिंग है, जितने भी, भी सब फिगर्स आ रहे हैं, सब ऑड फिगर आ रहे हैं। ठीक है, जितने भी फिगर आ रहे हैं सब हम लोग का इवन नंबर नहीं आ रहा है, ऑड नंबर आ रहा है। तो हम लोग का इसके बाद जो भी फिगर आएगा, जो भी ऑप्शंस है, केवल क्या करना है, 34 में से ऑप्शंस को सब्ट्रैक्ट करके देखिए। ठीक है, ऑड डिजिट कौन सा आ रहा है, ऑड डिजिट जो आएगा ना वही हम लोग का होगा। तो यहाँ पे हम लोग अगर हम लोग 43 से 47 को हम लोग सब्ट्रैक्ट किए तो अगेन 13 ही आ रहा है, तो 13 का गैपिंग होगा नहीं, उससे मोर हो जाएगा। तो 15 5 से जब हम उसको सब्ट्रैक्ट किए तो 21 का गैपिंग आ रहा है, 21 हम लोग का ऑड नंबर है। अगर 68 से माइनस करेंगे तो हम लोग का इवन नंबर आ जाएगा, इसीलिए वो नहीं होगा। ठीक है, और अगर 43 से हम लोग इसको 34 को सब्ट्रैक्ट करते हैं 43 से, तो कितना आ जाएगा हम लोग का, वो फिगर हम लोग का लेस हो जाएगा 13 से, तो वो भी हम लोग नहीं लेंगे, क्योंकि हम लोग को क्या करना है, जब जैसे जैसे हम लोग इंक्रीज हो रहे हैं, डिस्टेंस बढ़ते जा रहा है, तो हम लोग का फिगर्स बढ़ेगा। तो यहाँ पे फिगर छोटा हो गया, इसीलिए 43 हम लोग का नहीं आएगा। 47 से माइनस किए तो 47 से 13 आ रहा है, एग्जैक्ट वो फिगर आएगा नहीं। 68 से माइनस करेंगे तो इवन नंबर आएगा, इवन नंबर हम, हम लोग का इसमें आएगा ही नहीं। जितने भी गैपिंग है सब ऑड नंबर आ रहे हैं। 55 से माइनस करके देखें तो 55 से माइनस करने के बाद हम लोग का ऑड नंबर आ रहा है 21, और वही हम लोग का एग्जैक्ट आंसर होगा। ठीक है, ये सम्स ब्लैक बोर्ड पे बताने वाला है, ये सब ब्लैक बोर्ड पे बताएँगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 39 देखिए, बोल रहा है कि शिक्षिका ने कक्षा 5 के विद्यार्थियों को कुछ वस्तुओं के कोने का अवलोकन करने के लिए कहा। ठीक है, मान लीजिए आपका ब्लैक बोर्ड है, ब्लैक बोर्ड स्क्वायर शेप में होता है, उसके कोने का अवलोकन करने के लिए कहा। कॉपी, मेज है, कॉपी है, कॉपी में भी कॉर्नर्स हम लोग के होते हैं। ठीक है, मेज है, मेज के भी कॉर्नर्स होते हैं, श्यामपट है यानी कि ब्लैक बोर्ड है, उसके भी हम लोग के कॉर्नर्स होते हैं। उन सब का बिंदुओं का अवलोकन करने के लिए कहा, उसके कॉर्नर का अवलोकन करने के लिए कहा, ऑब्जर्वेशंस करने के लिए कहा। तो इस गतिविधि के द्वारा वह चर्चा कर सकती है। किस विषय पर चर्चा कर सकती है बताइए तो? टीचर जो है, शिक्षिका जो है, किस विषय पर चर्चा कर सकती है?
समकोण की, ठीक है, आयत की, आयत के क्षेत्रफल की, आयत के परिमाप की, या फिर वर्ग और आयत के बीच अंतर की, किसकी वो चर्चा कर रही है? चलिए बताइए, आप लोग बताइए इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 39 आप लोग को दिख रहा है ना?
Yes ma'am.
अगर मान लीजिए हम आपको ब्लैक बोर्ड दिखा रहे हैं और ब्लैक बोर्ड के तीनों कोणों के विषय में, तीनों जो हम लोग का जो हम लोग का बिंदु है, ठीक है, जो उसका टॉप का कॉर्नर है, हम उस विषय में बत-, आपको दिखा रहे हैं। तो मान लीजिए एक ब्लैक बोर्ड को अगर आप देख रही हैं, उसके तीनों हम लोग का जो जहाँ पे दो बिंदुएँ आपस में मिल रही हैं, तो वहां पे एक समकोण का निर्माण हो रहा है, 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। आप अपने मोबाइल को भी देखिए, अगर आप अपने मोबाइल के कॉर्नर को देखिएगा तो दो लाइनें एक जगह जाके एक बिंदु पे जहाँ पे मिल रही है वहां पे आपका एक समकोण बन रहा है।
Yes.
चाहे कॉपी के पेजेस को भी देखिएगा तो जो हम लोग के जो बिंदुएं होती है, चार बिंदुएं, वहां पे जो दो लाइनें आपस में एक बिंदु पर जब टच करती है, मिलती है, तो वहां पे हम लोग का एक समकोण, एक 90 डिग्री का कोण बन रहा है। तो इस गतिविधि के द्वारा वह क्या बताने की कोशिश कर रही है शिक्षिका, समकोण की चर्चा कर रही है कि समकोण कोण कैसा होता है, 90 डिग्री का एंगल कैसा होता है, ठीक है। वो आयत के क्षेत्रफल की चर्चा नहीं कर रही है, वो कॉर्नर दिखा के आयत के क्षेत्रफल की चर्चा नहीं कर रही है, या फिर अगर उसको क्षेत्रफल की चर्चा करनी होती तो वो कॉर्नर नहीं दिखाती, वो पूरे आयत के विषय में बताती। अगर उसको आयत के परिमाप की चर्चा करनी होती तो वो आयत की लंबाई और चौड़ाई के विषय में बताती, ठीक है। अगर उसको आयत और वर्ग के बीच में अंतर बताना होता तो वो एक वस्तुएं नहीं, वह दो दो वस्तुओं के विषय में आपको बताती, आयत भी दिखाती और वर्ग भी दिखाती। लेकिन वहां पे हम लोग को सिर्फ वो कॉर्नर दिखा रही है, यानी कि वो हम लोगों को समकोण के विषय में बता रही है कि यहाँ पे हम लोग का 90 डिग्री का एंगल, जब दो बिंदुएं, दो लंब आपस में एक बिंदु पर बन, बनते हैं, एक सीधे लंब, तो वहां पे हम लोग का 90 डिग्री का एंगल बनता है। समझ में आया?
Yes ma'am.
Question number 40, Raghu सुबह नौ बज के दस बजे स्कूल जाने के लिए घर से निकलता है। उसे स्कूल पहुंचने में 20 मिनट लगते हैं। आधा रास्ता पहुंचने के बाद उसे याद आता है कि वह अपनी गणित की कॉपी घर पर ही भूल गया है। ठीक है, वह वापस जाता है और कॉपी लेता है। यदि वह समय, अ, समान गति से चलता है तो घड़ी में मिनट की सुई किस अंक पर होगी जब वह स्कूल पहुंचेगा? ये क्वेश्चंस का आंसर्स आप लोग हम जो बताए हैं ना वो सम्स, उसके अनुसार बनाइएगा।
बाकी हम लोग अब कल करेंगे, आज रहने दीजिए। हम आप लोग को एक क्वेश्चन पेपर सेंड कर देते हैं, उसको आप लोग घर में इसका जो बाकी है हम लोग का पेडागोजी सेक्शन वो हम लोग करेंगे बाद में, और हम जो इसका न्यूमेरिकल पोर्शंस है कुछ कुछ ब्लैक बोर्ड पे कल बताएँगे, ठीक है। और आप लोग को हम ना क्वेश्चन एक सेंड कर देते हैं, उस क्वेश्चंस को आप लोग घर में सॉल्व कीजिए। प्रिया जी चली गई, ठीक है पूजा जी,
ठीक है मैम।
एक क्वेश्चन हम सेंड कर रहे हैं, उसको घर में सॉल्व कीजिए। उसका हिंदी, उसका मैथ्स, उसका ईवीएस, उसका सीडीपी, ये सारा सॉल्व कीजिए, सॉल्यूशन कीजिए, और इसका हम आपको उस दिन क्लास में बताएँगे, ठीक है।
ठीक है मैम।
फिर क्लास ऑफ कर देते हैं फिर, ठीक है।
Thank you ma'am.